Everyone, good morning all of you. देखिए आज हम बात करने वाले हैं Ssc Mts जो था 2020, इसकी जो है मैंने कहा आंसर रिलीज कर दिया गया है। जैसे हमने आपको एक वीडियो बना के दिया दिया था, आपका इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां पर हमने बताया था कि जो है इसमें जो लेट हुई है या किस कारण से लेट हुई है और ये रिजल्ट कब आने वाला है। तो सेम यही बात हुई, हमने जैसे 8 मार्च कहा था तो 8 मार्च से पहले इसका रिजल्ट जो है आ जाएगी, तो ये 8 मार्च से पहले उसका रिजल्ट जो है ये डिक्लेयर कर दिया गया है। दूसरी बात, इसमें जो है कितना फाइनल Cutoff जाएगा उसको लेकर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो हम बात कर लेते हैं, ये हम बात कर लेते हैं किसको लेकर कि किस कैटेगरी में जो है कितने कैंडिडेट्स को जो है क्वालिफाई करवाया गया है इसको लेकर। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि टोटल जो कैंडिडेट्स जो है इसमें क्वालिफाई हुए हैं 44,680 कैंडिडेट्स जो है इसमें क्वालिफाई किए गए हैं, जिसमें से ई डब्ल्यू एस जो है अप्रॉक्सीमेट क्या है 3000। इसी प्रकार से एस टी में, ओ एच में, ई एस एम में, ओ बी सी में, ओ बी सी में आपको मिल जाएंगे 11,600। वहीं जो है आपको यू आर माने जनरल में मिल जाएंगे आपको 18,480। तो ये इसमें जो है कैंडिडेट्स कौन कौन इसमें स्टार लगा हुआ है, आप जब पूरा इसको जो पीडीएफ दिया गया है यहाँ पढ़िएगा तो उसमें जो है यू आर में ऐसे सारे कैंडिडेट्स जो होते हैं इंक्लूड हो जाते हैं, जो क्या होते हैं जो माने ओ एस में भी आ जाते हैं। इसमें क्या सारे कैंडिडेट्स जो है इसमें क्या होते हैं, आप ऐसे सारे वीडियो में देख सकते हैं कि किसका कितना Cutoff गया हुआ है, किस स्टेट का कितना Cutoff गया है। जैसे दिल्ली हो गया तो दिल्ली में देख सकते हैं कि ये ओबीसी का 73 गया हुआ है। ये आपका जो दिया गया है बगल में, ये डीओबी को लेकर दिया गया है, डेट ऑफ बर्थ को लेकर। ये इसमें जो माने का प्रेफरेंस करेंगे वह उसको पहले लिया जाएगा। तो इसमें फाइनल Cutoff के बारे में बात किया जाए तो एक वीडियो हमने बनाया था नॉर्मलाइजेशन को लेकर कि किसमें कितना नॉर्मलाइजेशन होना चाहिए किस शिफ्ट में। शायद इस वीडियो को अप्रॉक्सीमेट जो है 2000 लोगों ने देखा है, तो आप इस वीडियो के जाकर फिर से आप अगर देख सकते हैं जिन्होंने इस वीडियो को नहीं देखा है, इसका जो है लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। और इसमें 14 तारीख को जो है इसमें आपका ये पूरा जो है इसका Cutoff जो है दे दिया जाएगा कि इसमें जो है आपका जो मार्क है, आज Cutoff दे दिया गया, मार्क जो है आपका कितना है आया है, आपने कितना स्कोर किया, आपका नॉर्मलाइजेशन कितना हुआ है, ये आपको 14 जो है ये मार्च को जो है इस पर आपके साइट पर जो ssc का जो साइट है इसी पर आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो शायद ये मार्क देखकर जो है फाइनल Cutoff के बारे में हम पता कर सकते हैं कि फाइनल Cutoff कितना जा सकती है। अभी ऐसे कुछ कह दिया जाए कि फाइनल Cutoff इतना जाएगी, इतना पर मेरिट बनेगी, तो ये ठीक नहीं है, क्योंकि जो भी Cutoff दिखाया जा रहा है तो उसमें आप तो अप्रॉक्सीमेट समझ लीजिए हर स्टेट का Cutoff अलग अलग है। अगर इसको देखकर एनालाइज करना पड़ेगा, इसके बाद जो है इस किस शिफ्ट में कितना नॉर्मलाइजेशन हुआ है, किस स्टूडेंट्स का कितना नॉर्मलाइजेशन के बाद मार्क बढ़ा है और एक्चुअल में रॉ मार्क क्या था, नॉर्मलाइजेशन मार्क क्या है, इस सभी सारे बातों को जो है ध्यान में रखकर अगर उसके बाद वीडियो बनाते हैं तो शायद ये ज़्यादा सेटिस्फिकेशन वाला वीडियो बनेगा। चलिए आपको फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, अगर हम एक वीडियो जो है CHSL को लेकर बनाए थे, जो DV जो है ये 10 मार्च से स्टार्ट हो गया ईस्टर्न रीजन का, इसी तरह से फिर नॉर्थ रीजन का होगा, फिर CR रीजन का होगा, तो जैसे जैसे आएगा उस पर हम सारा अपडेट्स आपको देते रहेंगे। तो अगर आप नए व्यूअर हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।